इस क्वेश्चन में हमसे कहा गया है कि एक कंपनी अपने मिल्क पाउडर को पैक करती है cylindrical कंटेनर में और इस cylindrical कंटेनर का हमें डायमीटर और हाइट गिवन है और लिखा है कि ये कंपनी कंटेनर के सरफेस पे एक लेबल प्लेस करती है और ये लेबल वो प्लेस करती है 2 centimetre from top and bottom पे। इसका मतलब है इस कंटेनर के ऊपर और नीचे से 2 सेंटीमीटर का गैप छोड़ के हम ये लेबल लगाते हैं। अब हमें इस लेबल का एरिया फाइंड करना है। तो देखो ये लेबल हम कंटेनर के सरफेस पे लगा रहे हैं, तो इस लेबल का एरिया फाइंड करने के लिए हम इस लेबल का कर्व्ड सरफेस एरिया फाइंड करेंगे। अब curved surface area of a cylinder होता है टू पाई आर एच, जहाँ आर है रेडियस और एच है हाइट। तो इसका एरिया फाइंड करने के लिए पहले हमें लेबल का रेडियस और हाइट फाइंड करना पड़ेगा। अब देखो यहाँ हमें पूरे कंटेनर का हाइट गिवन है 20 सेंटीमीटर और लिखा था कि हम 2 centimetre from top and bottom पे लेबल लगाते हैं, तो मतलब हम ऊपर और नीचे से 2 सेंटीमीटर गैप छोड़ रहे हैं। तो इस लेबल का हाइट हमें मिल जाएगा 20 माइनस टू माइनस टू, ऊपर का 2 सेंटीमीटर और नीचे का 2 सेंटीमीटर हम माइनस करेंगे तो हमें लेबल का हाइट मिल जाएगा। तो हमें हाइट ऑफ लेबल मिल जाएगा 20 minus four which is equal to 16। तो इसका हाइट तो हमें मिल गया 16। अब हम रेडियस फाइंड कर लेते हैं। तो देखो हमें इस कंटेनर का डायमीटर गिवन है 14 सेंटीमीटर और इस कंटेनर के सरफेस पे ही तो हम लेबल लगा रहे हैं, तो इस लेबल का भी डायमीटर हो जाएगा 14 सेंटीमीटर और रेडियस होता है डायमीटर बाई 2, तो रेडियस हमें मिलेगा 14 बाई 2। अब 14 को 2 से डिवाइड करेंगे तो हमें मिलेगा 7, तो इसका रेडियस हमें मिल गया 7। अब इन दोनों वैल्यूज को हम इस फॉर्मूला में पुट करेंगे तो हमें मिलेगा 2 इंटू पाई को हम ले लेते हैं ट्वेंटी टू बाई सेवन और यहाँ आर है 7 और एच है 16, तो हमें मिल गया 2 into twenty two by seven into seven into sixteen. अब यहाँ सेवन सेवन कैंसिल हो गया तो हमें मिल गया 2 into twenty two into sixteen. अब 2 इंटू ट्वेंटी टू करेंगे तो हमें मिल गया 44। तो इसका कर्व्ड सरफेस एरिया हमें मिल रहा है 44 इंटू सिक्सटीन। अब अगर हम 44 को 16 से मल्टीप्लाई करें तो ये होगा सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर, सिक्स फोर ज़ा twenty four plus two twenty six और यहाँ आएगा 44, तो हमें मिलेगा 4, सिक्स प्लस फोर टेन और यहाँ आएगा 4 5 6 7। इसका कर्व्ड सरफेस एरिया हमें मिल गया 704 सेंटीमीटर स्क्वायर। अब बस इसी को हम लिख के भी दिखा देते हैं। तो यहाँ से हमें लेबल का कर्व्ड सरफेस एरिया या एरिया मिल गया 704 सेंटीमीटर स्क्वायर।